नमस्कार, आप सुन रहे हैं kahani gold. आइए दोस्तों सुनते हैं मीनू त्रिपाठी जी की लिखी कहानी डर। क्या हुआ अम्मा, काहे ऐसे मुंह बनाए बैठी हो? मुंह न बनाई तो का करी, तुम्हारी दुल्हन की तनक झनक देख के लागत है सबेरे सबेरे छौक लागी गए है। तुम कुछ कही हो क्या? तो का हमरे कहे मा पाबंदी है, हम मुंह बांधे तो बैठी ना रहिबे। बड़ी घुन्नी है वो। अम्मा ऐसे ना बोलो, नया माहौल है इसलिए घुल मिल नहीं पा रही है, थोड़ा कम भी बोलती है। अरे जा, जैसे हम दिन भरे टर्रावा करित हैं। अब यही तो मुश्किल है, थोड़ा आराम से बोलो, अभी वो अभ्यस्त नहीं है यहाँ के माहौल से। माहौल माँ कौन कांटा गाड़ दी है हम, तुमहू तो यही माहौल के आहू। शादी करे तो तैयार बैठी रही, तब तो माहौल का कौनो दिक्कत ना रही। अम्मा तुम्हारी सारी खुन्नस इसी बात से है, मैंने पहले ही कह दिया था कि शादी अपनी मर्जी से करूंगा। हाँ तो कौन हूर की परी ब्याह लाए? शाहजहांपुर वाले मिश्राइन के बहुरिया। उफ, फिर वही रात, तुमसे तो बात करना ही बेकार है। आंगन में पड़ी खटिया पर बैठा उत्सव झटके से उठा, आंगन पार करके तेजी से ऊपर बने अपने रंग महल की ओर कूच किया। उसे यूं दनादन सीढ़ियां चढ़ते देख अम्मा का मुंह बन गया। खुद को नजरअंदाज करके उत्सव का यूं उठकर चले जाना उन्हें अखरा तो गुस्सा फूट पड़ा। मुंह के साथ साथ हाथ चलाती हुई अपना प्रलाप जारी रखकर अम्मा ने दुगनी तिगुनी शक्ति से अपनी जीवा के तरकश से ऐसे ऐसे व्यंग बाण छोड़े कि उत्सव की आत्मा तक जल उठी। जाके बैठ अपने जोरू के अंचरे तरे, साला जोरू का गुलाम। वितृष्णा से अम्मा के मुंह से निकला विभत्स वागबाण उसके तन बदन में आग लगा गया। अनाप शनाप बोलती अम्मा बाबूजी के हस्तक्षेप पर पल भर ही रुकी। बाबूजी कह रहे थे, अब क्या चाहती है, आज ही घर छोड़कर चला जाए? वाही का आप जा वाही की मेहरारू तय करी जानियो। उत्सव ने पूरी ताकत से भड़ाक से दरवाजे बंद कर लिए, पर बाबूजी की आपत्ति के बाद भी अम्मा की आक्रोश भरी आवाज ऊंचे सुर में आती रही। उत्सव भन्नाया सा कोपल से बोल रहा था, बहुत शौक था ना ससुराल की डहरी लांघने का, हो गया शौक पूरा या अभी भी कोई कसर बाकी है?
उसकी बात पर पलंग पर सहमी बैठी कोपल की सिसकियां ऊंची और ऊंची होती गईं। कोपल के आंसुओं ने जहां उत्सव के क्रोध की ज्वाला को शांत किया, वहीं अम्मा की बातों से उत्सव के उपजे आक्रोश ने अप्रत्यक्ष रूप से कोपल के मन पर फुहार डाले तो वह दौड़कर उत्सव की बाहों में आ समाई। उत्सव के सांत्वना भरे हाथ उसकी पीठ पर और चेहरे पर अनकहे शब्द चुम्बन बन बरसते रहे। एक बार पापा हिचकियों के बीच शब्द निकले ही थे कि खींच से भर उत्सव बोल उठा, तुम्हारे पापा को भी अभी आना था क्या? बात पापा पर आई तो कोपल ने झटके से उसके सीने से सर उठाकर उसी तेज सुर में कहा, था का क्या मतलब? क्या आप नहीं जानते थे कि ऐसी स्थिति एक बार जरूर आएगी? कोपल के कहने पर उत्सव कुछ नहीं बोला तो कोपल ने उसे ध्यान से देखा, उसकी निचुड़ी सी सूरत देख अनायास उस पर दया सी आ गई तो उसे तसल्ली देती हुई कहने लगी, अभी समय है, पूरे बीस दिन बाकी हैं पापा के आने में। बीस दिन तो क्या, बीस जन्म में भी कुछ नहीं होगा। अम्मा न बदली हैं न बदलेंगी। जैसे अम्मा बाबूजी हमारी कोर्ट मैरिज के बारे में जान गए, तुम्हारे पापा भी जान जाते तो कौन सा पहाड़ टूट पड़ता? पहाड़ तो नहीं टूटता, पर हाँ पापा जरूर टूट जाते। क्या टूट जाते कोपल? आखिर मैंने भी तो अपनी अम्मा और बाबूजी को बता दी थी कोर्ट मैरिज वाली बात। मेरी अम्मा तो चलो गांव की हैं, इस छोटे शहर के अलावा कुछ देखा नहीं है। शहर नहीं कस्बा, कोपल ने सुधार किया तो उत्सव बोला, हाँ हाँ कस्बा। मेरे अम्मा बाबूजी इस छोटे कस्बे के हैं, पर तुम्हारे पापा वो विदेश में रहते हुए कैसे अपने दकियानूसी विचारों को छोड़ नहीं पाए, ताज्जुब है। बात पिता पर आई तो कोपल तनकते हुए बोली, तो क्यों नहीं बता दिया सच? मेरे पापा ने फोन पर पूछा तो था, वो तो तुम्हारे पेरेंट्स से बात भी करना चाहते थे, पर तुमने ऐसा नहीं किया, बल्कि उनको ये कहकर तसल्ली दी कि अम्मा बाबूजी शादी के लिए पूरे मन से तैयार हैं, उनको कोई ऐतराज नहीं है। तो और क्या कहता बोलो, सच बोल देता तो क्या पापा स्वीकारते? हाँ बोला मैंने झूठ, अपने प्यार की खातिर, तुम्हें खो न दूं इस बात से डर गया था कोपल। उत्सव की भीगी आवाज कोपल को प्रेम की फुहार से सराबोर कर गई। वह फिर एक बार उसके सीने से लग गई। कुछ देर के लिए घर में आए भूचाल को नजरअंदाज कर दोनों एक दूसरे में समाये खड़े रहे, पर ज्यादा देर ये मनोहारी स्थिति कायम नहीं रही। नीचे से आती उठक पटक से दोनों अपने आगामी भविष्य का अंदाजा मात्र लगाते रहे। ऐसे मौके में उत्सव की अक्की भाभी उर्फ अंकिता और अम्मा की बड़की बहुरिया की आवाज जख्म पर मरहम सी लगी। देखो अम्मा, अब जो हुआ सो हुआ, नई बहुरिया को अपनाए माँ। बात पूरी होने से पहले ही अक्की भाभी उर्फ अंकिता भाभी के शब्द छन छनाक गिरे हुए बर्तनों सी कर्कश ध्वनि के बीच दब गए। घर में खिंची ताना तनी से परेशान भाभी पूरे घर को क्लेश की लपेट में आने से चाह कर भी न बचा सकी। उल्टे अम्मा का कोप उन पर भी बरसा।
अब हम तुमसे सिखबे का, बहुत बोले लागी हो, जा रे बड़की, हमारा माथा बहुत खराब है। अम्मा अपने सर पर दो हत्थड़ मारने के बाद फिर बोली, अपनावे वाली होती तो चारनस बियाह के घर ना लावी जाती। मिश्रा इनकी बड़ी बहुरिया की नातिन। अम्मा के शुरू होने पर भाभी कान में उंगली डाल जल्दी ही वहां से खिसक ली। अंकिता भाभी से मिश्राइन की बड़ी बहुरिया की नातिन की लंबी प्रशंसा झेली न जाती, पर क्या करे अम्मा, जो कब से इसी नाम की माला फेर रही थी। ये तो उत्सव था जिसने उनके सारे मंसूबों पर पानी फेर दिया। अब तो अंकिता भाभी भी उस दिन को कोसने लगी थी जब अम्मा मिश्राइन की नातिन पर मर मिटी थी। चार पांच साल पहले अम्मा शाहजहाँपुर किसी दूर के रिश्तेदार की शादी में गई थी। तब जाने कौन सी मिश्राइन की बड़ी बहुरिया की नातिन को फलाने की शादी में दौड़ दौड़ कर काम करते देख उस पर लट्टू हो गई थी। सच बड़की, अब क्या बताई हम, इस ढोलक बजाइस की गाय वाली थक गई पर वाही के थाप न रुकी। ये बड़ी बड़ी बटुइया उठाए के तनिक देर में सौ आदमी खवा आई। यह घर आ गए तो समझो उत्सव के भाग जाग जई हैं। आठवां तक पढ़ी है, हम बोल दिन मिश्राइन का दस बारह तक और पढ़ा लियो। पर अम्मा उत्सव अक्की भाभी संशय से भरी कुछ कहने को होती, उससे पहले अम्मा भाभी के कानों में मंत्र फूकती, जल्दी बियाह हुई जाई तो हमरे दाब में रही, कोनो शहर के आ गई तो धन्य। अम्मा हमहू तो शहर की आहिन। भाभी के बोलते ही अम्मा झट उनकी बलैया ले लेती। उत्सव अपनी भाभी के हर शहरी रंग ढंग देख चुका है। वह आज तक समझ नहीं पाया कि भाभी ने अम्मा को पटा कैसे रखा है। मेरठ के शहरी अंदाज में रहने वाली भाभी के ठेठ देहाती तौर तरीकों पर अम्मा बली बलिहारी जाती थी। मेरी बीबी तो शहर की होगी। जब जब उत्सव के मुंह से निकला, अम्मा शाहजहाँपुर वाली मिश्राइन की नातिन की खोज खबर में पूरे जोर शोर से जुट जाती। अम्मा की मंशा देवर के कानों में अक्की भाभी ने क्या डाली, वो तो शहर का ही हो गया। संभ्रांत और आधुनिक रुबाब वाली कोपल के साथ उत्सव की ऐसी खिचड़ी पकी कि परिणीति कोर्ट मैरिज हुई। खदब दाने से लेकर पकाने तक खिचड़ी की खुशबू भी उसने अपने पैतृक निवास पहुंचने तक नहीं दी। कोपल के साथ बनते बिगड़ते रिश्ते अम्मा जान जाती तो भूख हड़ताल करके अपनी बात मनवा ही लेती। इस केस में कोपल को अपने घर वालों की चिंता नहीं थी। घर वालों के नाम पर एक पापा ही तो थे, वो भी विदेश में रहते हैं। माँ रही नहीं और नाते रिश्तेदार उस जमाने में हुए, उनके प्रेम विवाह से रुष्ट हुए, कब का किनारा कर गए। एक अरसा विदेश में रहते हो गया। कोपल भारत आई तो पापा ने अपनी पसंद के लड़के को चुनने की पूरी छूट दी। शर्त उनकी बस एक ही थी कि कोपल जिसे भी चुने उसमें उस परिवार की रजामंदी भी हो। यही बात उत्सव से भी हुई थी।
उत्सव जानता था कि ऐसा होना इस जन्म में संभव नहीं है। झूठ की नींव पर सच्चे प्यार की ईंट रखी गई। प्रेम विवाह पर कोर्ट की मुहर लगवा ली गई। नवविवाहित जोड़ा पूर्ण रूप से सुखी और संतुष्ट था, पर उनकी ये खुशी ज्यादा दिन नहीं टिकी। चार महीने बाद आने वाले कोपल के पापा ने दस दिन के भीतर आने का निर्णय फोन पर सुनाया। शादी की खुमारी उसे एक फोन कॉल से उतर गई। ऐसे में अम्मा बाबूजी की शरण लेने के अतिरिक्त अन्य कोई रास्ता बचा नहीं था। ससुराल की डेहरी पर पांव रखते ही अम्मा ने उत्सव और कोपल की शादी को लेकर उन दोनों की जो छीछा लेदर की, उसे देख कोपल के रूह कांप उठी। अलबत्ता बाबूजी ने दोनों का ब्याह आर्य समाजी ढंग से कराने का निर्णय लेकर समझदारी से काम लिया। बिन माँ की बच्ची को बिना दान दहेज के स्वीकारने के लिए खुद की मिसाल कायम करते हुए परिस्थितियों को अपने पक्ष में करके समाज में अपना कद बढ़ा लिया। बड़े भैया भाभी को आनन फानन में बुलाया गया। मेहमानों को भी सोच समझकर बुलाया गया। कार्ड की अनियमितता के लिए भैया को दोषी ठहराया गया। दूरदर्शी अम्मा ने इलाहाबाद वाली बुआ को मौके पर बुलाना उचित नहीं समझा। उनके अनुसार जीजी बड़ी कंटाइन है, खोद खोद के सब निकलवा लेंगी, बाद में देखेंगे। ऐसे एक नहीं तीन चार रिश्तेदार थे, उनसे निपटना बड़ा विकट प्रश्न था। भाई बड़े की शादी में इतना पैसा खर्च हुआ, फिर उत्सव की शादी आर्य समाजी क्यों? ये प्रश्न हर दूसरे तीसरे की जुबान पर था। ऐसे में कोई समझदारी और आधुनिक सोच के तहत कहता, भाई दीनदयाल तुमने बहुत समझदारी दिखाई है, बेटे के विवाह के प्रति तुम्हारी बदली सोच काबिले तारीफ है। कोई हाँ में हाँ मिलाता, बिना दान दहेज की आर्य समाजी शादी बढ़िया है, बचत बच्चों के भविष्य में काम आएगा। तो कोई चुटकी लेता, उत्सव तुम तो बस नाम के ही उत्सव हो, इतनी सादी सी शादी में क्या मजा भैया। जितने मुंह उतनी बातें, पर बातों के स्वाद में समानता थी। जो भी कहा जाता, जैसे भी कहा जाता, स्वाद को नैन की गोली सा ही लगता। अम्मा की जलती नजरें रह रहकर कोपल और उत्सव के दिल की धड़कन बढ़ाती। रस्में भाभी ही कर रही थी। भौजाई महतारी समान है, बहुरिया करे चाहे हम करें, का फर्क। बाहर से उदारता दिखाती अम्मा भीतर कुड़कुड़ाती। कोपल के लिए नए अजनबी माहौल के बीच भाभी पतवार सी दिखती। बात संभालने में माहिर भाभी सबके सवालों का अपनी समझ संतोषजनक उत्तर दे रही थी, पर यह सब आसान नहीं था। उसी जमावड़े में कोई घाक खबर निकाल कर लाया, अम्मा तुम्हारे समधी प्रेम विवाह किए रहे, बिरादरी से निकारे गए, इधर उधर डोले डाले के बाद विदेश में ठिकाना बनाए हैं, मेहरिया तो रही नहीं और कौनो रिश्तेदार से जानो मेल मिलापो नहीं है। इस सनसनीखेज खुलासे के बाद तो माहौल में गर्मी आ गई। एक अजब सा नशा रिश्तेदारों में छा गया। जगह जगह पंचायत बैठ गई थी। चलने फिरने से लाचार काकी तो बिस्तर से उतर आई। जमघट में उकड़ू बैठकर मुंह पर हाथ धरे पूछी, तुमका कैसे पता रे भानु की अम्मा? भानु की अम्मा दहिने हाथ से खबरी और उसके गांव की दिशा दिखाती सी कह रही थी, लंबरदार की बहुरिया का जेठ इन्हीं के गांव का है।
अरे दैया, या दया खो आरे समाजी शादी। अपनी समझ में फुसफुसाती काकी चार लोगों को और सुनाकर पोपले मुंह पर हाथ रखे फिक से हंस दी। भाभी को आता देख सुगबुगाहट कुछ थमी, तभी किसी भोली आत्मा ने बड़ी मासूमियत से चाशनी में लपेट ये चुगली अम्मा के कानों में सरका दी। पहले से ही खार खाई बैठी अम्मा की भीतर तक भन भनाई आत्मा को सुलगाने में कभी नाउन चाची तो कभी महरी और अड़ोस पड़ोस के फलाने ढिकाने इन वाक्यों के साथ कोई कसर नहीं छोड़ते। कह बहुरिया, तुम्हारे मैके से को आई? महतारी तो जानो नहीं है और पापा विदेश में है के? कोपल डर के मारे बड़ी बड़ी आंखों को झुकाए सुनती पर कहती कुछ नहीं, क्योंकि मुंह खोलने की इजाजत उसे नहीं दी गई थी। उस दिन के बाद आज तलक हर दिन दहशत में ही बीतता रहा। रात आने का वह बेसब्री से इंतजार कर रही थी और अपने डर को उत्सव से साझा करती कहती, उत्सव मुझे बहुत डर लग रहा है, पापा तो पल भर में जान जाएंगे और तुम्हारी अम्मा तो चुप रहने वाली है नहीं, क्या होगा? सब ठीक होगा, मैंने बाबूजी के पांव पकड़कर माफी मांग ली है, वो सब संभाल लेंगे। अम्मा को भी? कोपल आश्चर्य से भरकर पूछती तो वह सर हिलाकर हताशा जाहिर करते आंखें मूंदे मूंदे कहता, उनको तो आज तक न संभाल पाए। रात के सन्नाटे और दोनों के बीच पसरे मौन को कोपल का प्रश्न फिर बेधता, सुनो, अम्मा तुमसे क्या कह रही थी कि मुझे छौंक लग गई है? ये छौंक लगना क्या होता है? सुनते ही उत्सव बिदक उठा, अरे यार अब रात को तो चैन लेने दो, दो चार बार और सुनोगी तो समझ जाओगी। उत्सव उसकी मासूमियत को देख आगामी दिनों की आशंका में डूब जाता। फिर सहसा छत ताकती कोपल की ओर करवट लेकर कहता, ये छौंक बघार जैसे शब्द दिल से निकालो और मेरे दिल की धड़कन सुनो। देखो तो कितनी बढ़ गई है, देखूं जरा मेरे दिल की धड़कन तेज है या तुम्हारे दिल की। कहकर वह अपना हाथ उसके सीने से लगाता तो वह झटके से उसे हटाकर वापस फिर लिपट जाती। दिन भर के जंजालों से बुनी चादर में रात के कुछ हसीन पल गुस्से और शिकायतों के पतीले में बांधकर रख दिए जाएं, इतनी भी बेवकूफ़ वह नहीं थी। अम्मा उसका दिन हराम किए रहती हैं तो क्या रात भी वह उनके नाम कर दे। उसका सुख चैन लूटने वाली अम्मा खुद चैन की नींद लें, खराटे भरें और वह उनकी कही को दिल में बसा अपने पिया के प्यार को निकाल फेंके, ऐसा कदापि नहीं होगा। कोपल उत्सव की बाहों में ऐसे कस जाती मानो अम्मा के भयानक वजूद से बचने का बस यही एक भरोसेमंद ठौर हो। थोड़ी ही देर में दोनों अम्मा पापा बाबूजी जैसे रिश्ते नाते भुलाकर दूसरी दुनिया के बाशिंदे हो जाते, जहां प्रेम के सुरों की धारा बहती थी। उसी में डूबते उतराते उत्सव की बलिष्ठ बाहों में कोपल अपने मन के भय को उड़नछू होते महसूस करती। मत भरी रात की खुमारी के आगे सारे जंजाल कलेश भय सब गायब होते दिखते। ऐसे में एक शिकायत फिर भी रहती, बीतती रात की रफ्तार से काश ये रात वहीं ठहर जाए। सुबह सुबह अलसाई कोपल सोचती, कौन कहता है सुबह आशा ताजगी ऊर्जा लेकर आती है।
उसके लिए तो सुबह पक्षियों का कलरव युद्ध में बजती रणभेरी जैसा लगता था। अम्मा का कहर तो खैर था ही। सात घर आने वाली पलटन नाउन धोबिन महरी की कड़ी नज़रों का पहरा भी जलाता। सबसे ज़्यादा चिढ़ तो नाउन से होती थी, जो करती तो अम्मा की मालिश थी, पर बिल्ली से तेज चालाक नज़र घर में चलती गतिविधियों पर टिकी होती। अम्मा की सेवा में तत्पर उसके हाथों से तेज आंखें फिरके सी घूमती थी। एक दिन कोपल ने अंकिता भाभी से पूछ ही लिया, ये रोज क्यों आती हैं? उसकी बात पर भाभी रहस्यमयी ढंग से पहले मुस्कुराई, फिर पूछने लगी, क्यों तुम्हें अच्छी नहीं लगती है क्या? ना। कोपल के कहते ही भाभी ने उसका हाथ पकड़कर कहा, तू जा और इसके हाथ से तेल लेकर अम्मा के पांव पर मल दे। अरे ना बाबा, अम्मा क्या तेल लगवाएंगी? क्यों नहीं लगवाएंगी, तू जा तो सही। कोपल के रुआसी शक्ल देख अंकिता भाभी लगभग पुचकार कर बोली, जा इसके सामने कुछ नहीं बोलेंगी अम्मा। हिम्मत के साथ वह अम्मा के पास गई। धड़ धड़ करता दिल इस रफ्तार से तो तब भी नहीं धड़का था जब वह उत्सव से पहली रात को मिली थी। लाइए मुझे दे दीजिए, अम्मा के पांव पर मैं लगा देती हूँ, कहते हुए उसने ना उनके हाथ से तेल लिया तो वह कुछ बिदक कर बोली, अरे का कर रही है छोटा बहुरिया, मैं लगा देती हूँ तेल। अरे हाँ लगा देती हूँ, काहे हम चुभित हैं का तुम्हारी अम्मा को? नाउन उसकी नकल उतारते हुए बिराते हुए बोली तो कोपल खिसियासी गई। तुम पंचे तो चली जाइयो तो को लगाई, हम ही तो काम आईबे के भाऊजी। खिसियाई कोपल तिलमिलाई, कुछ छिटकी, तभी भाभी सामने आ गई। जब तक छोटी है तब तक वह अम्मा की सेवा का पुण्य काहे ना ले, क्यों नाउन चाची? नाउन चाची चुप, अम्मा भी चुप। तेल लगवाती अम्मा तिरछी आंखों से नाउन चाची को देखे जा रही थी। उनकी आंखों में एक कौतूहल था, मानो वो नाउन के चेहरे से कोई भेद ले रही थी। अब हम काल ना आईबे, गोवर्धन के नातिन का छेदन है, कहती हुई वह चली गई। अब अम्मा का मुंह खुला। ए बड़की, इतना सहूर तो सिखा दे सहरी बहुरिया को कि मुंह उघाड़े ना चली आवा करे। अम्मा के सुर अभी भी मानो कानों में बज रहे थे। सुबह सुबह की नींद में मानो सपने में आ समाई थी अम्मा। डरावना सपना सोचकर वह उत्सव के सीने में सर रखकर उंघाई की, तभी अम्मा की विचित्र बोली का भान जागृत अवस्था में हुआ। वो शायद आंगन में खड़ी चिल्ला रही थी। उनकी तेज आवाज कानों को चुभ रही थी। जा बड़की, जाय के तनी चाहवा बना दे आज जेठानी जी को, अगर जाग गई हो तो महारानी। अम्मा अक्सर कोपल को अक्की भाभी की जेठानी कहकर ताना कसती थी, तो एक दिन उसने उत्सव से मासूमियत से पूछ ही लिया, मैं तो भाभी की देवरानी हूं ना, फिर अम्मा? उसके भोलेपन से उत्सव भी आजिज हो आया था। इतनी भोली ना होती तो समझती कि अम्मा को मनाना हंसी खेल नहीं है। अम्मा तानों के ऐसे ऐसे बाढ़ छेदती कि बड़े बड़े सुरमा भी घबरा जाते। और यहाँ कोपल अपने मन को समझाए बैठी थी कि उसके पापा के आने से पहले वह अम्मा के मन में जगह बना लेगी। जो मान सम्मान उसकी माँ को नहीं मिला वह अपनी ससुराल में पालेगी। ओ महारानी, अम्मा की कर्कश तीखी जहर बुझी आवाज पर बाबूजी भड़के, क्या सुबह भी शांति नहीं मिलेगी? भगवान का नाम नहीं ले सकती तुम? भगवान भरोसे है सब, आई शांति मिल जाए तुम्हारी बहुरिया के राज में तो का पूछ के। उत्सव ने कानों में तकिया रखकर चादर ऊपर तक खींच ली, पर सहम कर बैठी कोपल को तो नीचे जाना ही था। और दिनों की तरह वह दिन भी जहन्नुम बना किसी तरह बीता। रात होते होते कान छिले जाते थे, पर बड़बड़ाती अम्मा ना थकती। ऐसे में उनसे भिड़ंत लेने का भी यदा कदा बना विचार बस विचार ही रहा। कहाँ आसान था उनकी देसी बोली का जवाब देना। उनकी देसी तेज रफ्तार बोली के कुछ ही शब्द पल्ले पड़ते, बाकी बाउंसर चले जाते। कोपल के क्रांतिकारी विचार पल भर में बदलकर उसे वहीं पड़े रहने पर मजबूर कर देते। एक बात और नोट की थी उसने, अम्मा उसके सामने तीखे तेवरों के साथ धुआंधार देसी बोली का प्रयोग करती और गुस्से में अपनी देसी बोली अधिक इस्तेमाल करती थी। उसकी संभ्रांत खड़ी बोली के आगे उनकी तीखी धारदार बोली बड़ी चुनौती थी। वो कभी एक शब्द मुंह से निकालती तो अम्मा हाथ हाथ भर देशज शब्दों के व्यंग्यबाण उस पर छोड़ती। ऐसा भी नहीं था कि अम्मा कभी भी खड़ी बोली में बात नहीं करती थी। उनको ऐसी भाषा में अंकिता भाभी के बेटे किसलय से बतियाते सुना जा सकता है। भाभी से भी वो चंद शब्द खड़ी बोली के बोल जाती थी, पर उससे तो जानबूझकर वह एक चौथाई समझ में आने वाली बैसवारी ही बोलती हैं, जिनको वह भावों और आवाज के उतार चढ़ाव से ही थोड़ा बहुत समझने में समर्थ होती। रात को अंकिता भाभी ने उनके तानों से परेशान होकर उनको टोकने की हिम्मत दिखाई। अरे अम्मा बस भी करो, बहुरिया डरा रही है, चुप हो जाओ अब। अंकिता भाभी हमेशा की तरह कभी बैसवारी तो कभी खड़ी बोली के झूले में झूल अम्मा के करीब पहुंची, पर अम्मा कब चूकने वाली, निशाना फिर कोपल की ओर साधती बोली, जानी थे कितना डराती है, लड़का फांसे मां तो ना डरानी। उफ, इतनी बड़ी तोहमत। अम्मा की बात पिघले शीशे सी कानों में क्या पड़ी। कोपल हाथ में पकड़े बर्तनों के टोकरे को वहीं झन्न से छोड़कर रसोई से बाहर आ गई। रसोई से बाहर आ सबकी विस्मययुक्त नजरों को नजरअंदाज करती हुई अभी नहीं तो कभी नहीं वाले क्रांतिकारी अंदाज में एक ही सांस में सीढ़ियां दनादन चढ़ती अपने कमरे में तेजी से घुस गई। उसकी दशा देख उत्सव उसके पीछे पीछे भागा। उसे देख उपहास उड़ाती अम्मा बोली, भाग भाग मेहरिया के पीछे, जल्दी भाग मेहरा सार।
पर आज उत्सव को अम्मा की फ़िक्र नहीं थी। वह तो कोपल के तेवर से आतंकित था। हिस्टेरियाई अंदाज में नथुने फुलाकर कुछ कहने का प्रयास करती, आवेश में कांपती कोपल को शांत करना मुश्किल था उत्सव के लिए। कोपल अम्मा दिल की बुरी नहीं है। हैरत से उत्सव को ताकते हुए वह बोली, ईश्वर वह दिन दिखाए तो सही, जब इनकी अच्छाई देखने को मिले। मुझ पर तुम्हें फंसाने की तोहमत लगा रही हैं और मैं शांत रहूँ। शादी के लिए तुमने प्रपोज किया था किया था कि नहीं? कोपल बिफरी। हाँ भाई, किया था, मैंने ही किया था। भरसक शांति और संयत शब्दों में उत्सव ने स्वीकारा। तो ये बात अपनी अम्मा को क्यों नहीं बताती? अपने शब्द से उत्तेजित हो उत्सव बोला, क्या मेरी अम्मा तुम्हारी अम्मा नहीं है? ये तुम उनसे पूछो, अपनाना तो दूर, देखने तक को तैयार नहीं है, और तो और मुझ पर तुम्हें फंसाने का आरोप लगा रही है। जैसे मेरे लिए लड़कों का अकाल पड़ा था। तुम उनको बताओ सच्चाई कि पहल तुम्हारी तरफ़ से हुई थी। मेरे पापा ने कोर्ट मैरिज के लिए मना किया था। वो तुम्हारे अम्मा बाबूजी से बात करना चाहते थे और तुम्हारे दोस्त ने बाबूजी बनकर फ़ोन पर उनको झांसा दिया था। आज कोपल सारे भेद खोलने पर आमादा थी। कोपल, इसमें बताने जैसा क्या है? जो भी हमने किया मिलकर किया। क्या तुम मुझसे प्यार नहीं करती थी? उत्सव खुशामद करता नज़र आया। मैं नहीं जानती, बस प्रपोज वाली बात का खुलासा करो सबके सामने। अब इन सब का कोई मतलब है क्या? इसका मतलब तुम्हें पछतावा हो रहा है। ऐसी बातें क्यों कर रही हो? क्योंकि प्रपोज वाली बात पर तुम इरिटेट हुए। मैं कहाँ इरिटेट हुआ मेरी जान? उत्सव बेबस सी आवाज़ में तड़फड़ाता एक सजा याफ्ता मुजरिम सा सफ़ाई पेश करता रहा, पर कोपल नींद के जबरन दबोचे जाने तक अंगारों पर लोटती पोटती रही। दूसरे दिन सुबह अम्मा के तरकश से निकले तीरों ने नींद नहीं तोड़ी तो उसे तूफ़ान आने से पूर्व की भयावह शांति लगी। कल रात जो भी बंद कमरे में हुआ, उसकी भनक तो नीचे नहीं पहुँच गई। सोचते हुए कोपल करवट बदलती रही। जब देर तक किसी ने आवाज़ नहीं लगाई तो वह खुद उठी। आँगन में अंकिता भाभी झाड़ू बुहार रही थी। कमर में खुले पल्लू और मुँह में सस्ता सा गाना। अपने में मग्न भाभी का यह रूप देख वह हैरान थी। सहसा भाभी की नज़र ऊपर उठी तो ठगी सी ताकती कोपल को देख हंस पड़ी। हाथ के इशारे से नीचे बुलाया। इससे पहले कि वह कुछ समझती, भाभी ने ज़ोर से हंसकर कहा, हिटलर बाबूजी के संग मंदिर गई हैं, दोपहर होगी आते। अब नीचे आएँगी या उत्सव बाबू का अभी भी मन नहीं भरा। रात देर तक बड़े प्रेम गीत गूंजे थे जानो। उनके कहते ही वह दौड़कर नीचे उतरी तो भाभी हँसते हुए बोली, आज बॉलीवुड स्टाइल की साड़ी खुलेआम पहन सकती हो पर खबरदार, उनके आने से पहले साठ के दशक में पहुँच जाना। सब दिल भाभी के मजाक के लहजे की वो कायल हुई। काम निपटाते सूरज आँगन पर पहुँच गया था। सूरज की तपिश आज शीतलता प्रदान कर रही थी। ये सब अम्मा की गैर मौजूदगी का कमाल था। भाभी, आप तो बिल्कुल मेरे जैसी हैं। कोपल के मुँह से निकला तो सब्ज़ी काटती भाभी बोली, मैं तुमसे अलग हूँ, पहले ऐसा क्यों लगा तुम्हें?
नहीं, आज जैसे आपको पहले नहीं देखा इसलिए। हाँ नहीं देखा, क्योंकि आज अम्मा घर पर नहीं है। ऐसे में जैसे मर्जी वैसे रहो। आप खुद को कितनी जल्दी बदल लेती हैं। मतलब अभी भी खुश हैं और अम्मा के सामने भी खुश नजर आती हैं। तो इसमें कोई बुराई तो नहीं है? आपको अम्मा के स्वभाव की आदत हो गई होगी, या फिर आपके मायके का माहौल भी ऐसा ही रहता होगा। ऐसा कैसा मतलब? ऐसा मतलब शब्द ना मिलने से वह अपने ही कहे में कुछ उलझ गई, पर अंकिता उसका इशारा समझ चुकी थी। कोपल की टिप्पणी पर अंकिता कुछ मौन हुई, फिर धीमे से मुस्कुराते हुए बोली, मेरे पापा बैरिस्टर हैं और भाई इंडियन एयरलाइंस में पायलट है। तुमने ठीक कहा, वहाँ और यहाँ का माहौल एक सा ही है, यानी छोटे बड़े सब एक दूसरे की भावनाओं का सम्मान करते हैं। अरे हाँ, तुम्हें पता है मैं शादी से पहले से नौकरी कर रही हूँ और अभी भी वर्किंग वुमेन हूँ। भाभी के कहने पर कोपल का मुंह खुला का खुला ही रह गया। अम्मा आपकी नौकरी के बारे में जानती हैं? पता नहीं, शायद जानती भी हूँ, पर हाँ बाबूजी जानते हैं, पापा ने उनको बताया था। ओह, कभी किसी ने बताया नहीं, मतलब उत्सव ने नहीं बताया। इसमें बताने जैसा क्या है, जब मैं यहाँ आती हूँ तो वहाँ की जीवन शैली वहीं छोड़कर आती हूँ, उस बारे में यहाँ क्या बताना या जताना। अम्मा आपको कभी ताना नहीं मारती? नहीं। ताज्जुब है, मैंने अम्मा को आपसे हमेशा अच्छे से ही बात करते देखा है, और देखिए मुझसे तो। कहते हुए कोपल रुक गई तो भाभी उसका हाथ अपने हाथ में थाम कर बोली, मैं तुम्हारी दुविधा समझ रही हूँ, पर यहाँ तुम्हें ये समझना होगा, मैंने अम्मा से कभी भी जीतने की कोशिश नहीं की है, मेरी हार पर अम्मा हार गई। मतलब मैं समझी नहीं। कोपल के चेहरे पर कौतुक देख अंकिता भाभी बोली, महरी आ गई है, बाद में समझाऊंगी, तुम सब्जी देखना और हाँ बाहर मत आना। क्यों? कोपल की बात का जवाब दिए बगैर भाभी अपनी खुशी साड़ी का पल्लू कमर से निकालते हुए सर पर डालती हुई बाहर चली गई। वह महरी उनसे बोल रही थी, आज अम्मा घर पर नहीं है क्या? मंदिर गई हैं। तब ही घर भाएं भाएं कर रहा है। अरे अम्मा तो रौनक है हमारे घर की। जिस तरह महरी अपनी नज़दीकी प्रदर्शित करने का कोई मौका नहीं छोड़ रही थी, वैसे ही भाभी भी अपने और अम्मा के बीच तिल बराबर जगह न छोड़ती। ऐसे दोगले व्यवहार पर उसे भाभी में चापलूसी और प्रशंसा के तड़के से सबको लाजवाब कर देने वाली चंटौरत नजर आई। बड़ी ड्रामेबाज हैं ये तो। कुछ देर पहले अम्मा को हिटलर बोल रही थी और अभी देखो अम्मा को घर की रौनक बना दिया। और महरी के सामने सर तो ऐसे अदब से ढक रही हैं जैसे वो भी इनकी सास हो। हम्म। मन ही मन खुद से बतियाती कोपल के भाव कुछ बदले दिखे तो अंकिता मुस्कुराकर बोली, क्या सोचने लगी तुम? देखो जरा सब्जी पकी क्या? भाभी के दिमाग में क्या पक रहा है ये अंदाजा लगाती कोपल ने अक्की भाभी को पल्लू दोबारा कमर में खोसते देखा तो उसके लिए चुप रहना मुमकिन नहीं रह गया, सो बोल उठी, भाभी मेहरी के सामने क्यों सर पर पल्ला लिया? क्यों लिया समझ जाओगी, अभी तो जाकर दाल में छौंक लगा। सुनते ही कोपल के मन में पुराना प्रश्न कुलबुलाया, ये छौंक लगाना क्या होता है?
आश्चर्य से अंकिता ने कोपल को घूरा। आजा इधर दिखाती हूँ क्या होता है। कड़छी में घी डालती वह बोली तो कोपल ने उनके हाथ से कड़छी लेते हुए कहा, अरे ये वाली छौक नहीं, उस दिन अम्मा ने जो बोला था वो छौक। अरे सुना तो था आपने जब वो उत्सव को कह रही थी मुझे छौक लग गई है। कोपल की मासूमियत पर अंकिता हंस हंस कर लोटपोट हुई। कड़छी नीचे रखकर तब तक हंसती रही जब तक उनकी आंखों से आंसू न निकल आए। चुप होती तो फिर आवाक बैठी कोपल को देख हंसी के दौरे से उलट पलट जाती। तेरा क्या होगा कोपल, हे भगवान, छौक लगना मतलब तुझे किसी बात पर गुस्सा आया होगा और तू कुछ बोले बगैर तंझन से अपनी फ्रस्ट्रेशन दिखा रही होगी, तभी ना अम्मा ने तेरे गुस्से को छौक शब्द से नवाजा होगा। समझी मेरी कोपल रानी? उफ, तू भी ना। अंकिता के कहते ही अपने भौवें चढ़ाती कोपल बोली, बाप रे, अम्मा की भाषा इतनी मुश्किल है, वो तो कितनी मुश्किल होंगी। न भाषा मुश्किल है ना ही अम्मा, अपना अपना नजरिया है। वैसे तेरे लिए तो अच्छा है भाषा नहीं समझने की स्थिति में कुछ भी रिएक्ट करने की जरूरत ही नहीं। कहना आसान है पर समझती तो हूँ ही कि मुझ पर ताना मारा जा रहा है, ऐसे में कैसे रिएक्ट ना करूं बताइए। तो ठीक है, फिर जवाब दे दिया करो जैसे बगल वाली काकी की बहू देती है। ओ भाभी, मेरी बराबरी उनसे तो मत करो, ये कोई समस्या का हल है? मैं वैसी गवार थोड़े हूँ। मेरे पापा ने मुझे एटिकेट सिखाए हैं, मेरे मुंह से वैसे फूहड़ शब्द तो कभी ना निकले। कुछ अभिमान से बोलती कोपल के तने चेहरे को ध्यानपूर्वक देखती अंकिता बोली, तुम्हारा अभिजात्य ही समस्या है। तुम अम्मा से डरती हो और अम्मा तेरे इसी अभिजात्य से। तुम्हें तो शायद पता भी नहीं कि खुद को उच्च श्रेणी में रखने की मानसिकता अम्मा को कितना आहत करती है। उन्हें लगता है कि अब उनके बदलने का समय आ गया है, इसी उथल पुथल से वो डरती हैं। तो बुरा क्या है भाभी, इस घर में सभी ने खुद को माहौल के हिसाब से बदला है, तो तुम इस घर के हिसाब से बदल जाओ। ये क्या बात हुई, मैं क्यों बदलूं? अच्छा, अम्मा पैंसठ की उम्र में बदल जाएं, पर बाईस की उम्र में तुम बदलने से डरो। बदलाव से सबको उलझन होती है। अम्मा की दुनिया इस घर में ही सिमटी है, जबकि तुम्हारी दुनिया विस्तृत है। परिस्थितियों वश बदलाव हमारे लिए ज्यादा आसान है, जबकि उनके लिए ये असुरक्षा की अनुभूति है। तुम पूछ रही थी कि मैंने मेहरी के सामने सर पर पल्ला क्यों लिया। अम्मा के लिए मेहरी नाउन धोबिन मालिन के मुंह से हमारे लिए निकले प्रशंसा के बोल प्रशस्ति पत्र के समान है, जिसमें उन्हें अपना सुरक्षित भविष्य नजर आता है। हमारे लिए जरूरी है अम्मा के रोबदाब को इनके सामने कायम रखें। ऐसा हुआ तो देखना अम्मा भी हमारे हिसाब से बदलेंगी। बस बदलाव के अचानक होने की अपेक्षा मत करना। अक्की भाभी उर्फ अंकिता भाभी का समझाया कुछ समझ आया कुछ नहीं, पर इतना तो कोपल ने देखा ही था कि अक्की भाभी से अम्मा कभी उलझती नहीं थी।
इसके बाद वह भाभी के व्यवहार को देखती परखती रही और तभी एक दोपहर वह भाभी के कमरे में गई तो अक्की भाभी का रूप रंग देख दंग रह गई। भरी दोपहर वह गर्मी में अपने कमरे में स्लीवलेस लोकट का ऊंचा सा गाउन पहने कमरे में बैठी इत्मीनान से गाने सुन रही थी। भाभी, आपने गाउन पहना है? अम्मा ने देख लिया तो। घबराई सी कोपल इधर उधर देखती हुई बोली तो भाभी हाथ खींचकर उसे पास बिठाती बोली, कैसे देखेंगी? बिना आवाज दिए अम्मा नहीं आती हैं और उनकी आवाज आई कमरे की चिटकनी बंद ऐसे। कहकर अक्की भाभी ने चिटकनी चढ़ाकर साड़ी उठाते हुए ऐसे गठियाई कि पता ही नहीं चला कि वो नाइटी के ऊपर पहनी गई है। अक्की भाभी भी कमाल है। है कुछ और और दिखाती कुछ और है, सोचते हुए कोपल ने पूछा, अम्मा ने आपको कभी गाउन पहने पकड़ा है? मैं कोई मुजरिम हूं जो वो पकड़ेंगी, अगर कभी देखा भी होगा तो क्या? तो क्या अम्मा के दो रूप हैं? मुझसे सिर्फ यही चिढ़ है कि उत्सव ने अपनी पसंद की शादी की है या अम्मा भेदभाव करती हैं कि बड़े के लिए अभिजात्य वर्ग की बहू और छोटे के लिए नहीं, ये सही नहीं है। क्यों फर्क करती हैं अम्मा अपने दोनों बेटों में? उस दिन कोपल खुद को रोक नहीं पाई तो भाभी ने समझाया, ऐसा नहीं है कोपल, तुम शायद नहीं जानती कि कैसे उत्सव हमेशा अम्मा से कहता था कि वो इस छोटे शहर में नहीं रहना चाहता, उसका दम घुटता है यहाँ। किसी बड़े शहर की आधुनिक बिल्कुल वैसी जैसी तुम हो लड़की की छवि उसकी आंखों में उभरती तो अम्मा भयभीत हो जाती। वो भय तिनके तिनके जोड़कर बनाए घर के टूटने का होता, अपनों से नाता टूट जाने का होता। तब अम्मा उत्सव को बांधने का प्रयास अपनी पसंद की लड़की से शादी करवाकर करती। मकसद उत्सव को अपनी जड़ों से बांधना होता और तिनके तिनके जोड़कर बनाए घर को बचाना उनका उद्देश्य होता। उत्सव की पसंद की शादी के संकल्प ने अम्मा को असुरक्षा से भर दिया। वो अपने डर के आगे मजबूर हो गईं। कोपल, हम सबके भीतर डर के दो रिएक्शन होते हैं, या तो हमारी आवाज़ गुम हो जाती है या फिर हम चीख चिल्लाकर अपने डर को प्रदर्शित करते हैं। अब अम्मा के डर का रिएक्शन क्या है तुमसे बेहतर कौन जानता है। ये गलत है, ये तुम सोचती हो, पर अम्मा को फिक्र है अपने तख्ता पलट का। अम्मा की दुनिया बड़ी छोटी है जिसमें ये कस्बाई लोग हैं, सो ये उनके सामने फिक्रमंद होती हैं कि कहीं उनका तख्ता न पलट जाए। उफ, इसका अर्थ है वो कभी नहीं बदलेंगी। नहीं, ऐसा भी नहीं है, ज़रूरत के हिसाब से कई बार उनको बदलते देखा है। उस दिन ही देखो, उत्सव के ऑफिस के लोग आए थे, तब अम्मा ने कैसे अपने व्यवहार और बोलने चालने का लहजा उनके अनुरूप ढाल लिया था। हाँ, उस दिन तो मैं बहुत डर गई थी, लगा अम्मा कैसे बिहेव करेंगी, पर उनकी बनावटी सी बोली और व्यवहार देख मैं आश्चर्य में थी। जब वो हमारी नीड को समझकर खुद को बदल लेती हैं तो सोच, ये तो उनका अपना गढ़ है, यहाँ उनकी पहचान के लोग क्या सोचेंगे। ये चिंता और डर तो स्वाभाविक है। कुछ दिनों के लिए हम उनके जैसे हों, उनका सम्मान बचा लें तो क्या बुरा है। तो क्या करूं जो अम्मा का डर दूर हो? कुछ कुछ उनकी जैसी बन जा।
कैसे? ऐसे। अंकिता भाभी उसके सर पर पल्लू डालकर थोड़ा नीचे खींचती फिर बोली, अरे कोपल, तू तो बिल्कुल परिणेता की विद्या बालन लग रही है। सच भाभी? वह पल्लू के सिरे को पकड़ते खुद को सुंदर और विशेष महसूस कर रही थी। तभी उसे उत्सव याद आया। लगा कह रहा हो, ये गवारों जैसे मत घूमो मेरे सामने। जैसी हो वैसी रहो, अम्मा के कारण बदलने की ज़रूरत नहीं है। उनकी आदत पड़ जाएगी ऐसे ही देखने की। इतना मत सोच, ऐसे ही जीवन भर तो नहीं रहना है। कुछ दिन उनके तौर तरीके अपनाने से कौन सा हमारे अस्तित्व पर संकट के बादल छा जाएँगे? अक्की भाभी की बातों में दम नज़र आया। दूर की सोचकर वह वर्तमान को कलेश में क्यों डाले? पहले अपने आज से तो निपट लिया जाए, कल की कल देखेंगे। कोपल को अब अक्की भाभी की शरण में ही उसे अपना उद्धार नज़र आया। संकटों के छाए बादलों के निवारण हेतु अब कोपल अक्की भाभी की छाया हो गई। दिन भर सर से सर जोड़े पट्टियाँ पड़ते रहना उसका मूल उद्देश्य था। भाभी के इशारे पर कभी अम्मा के सर में तेल डालने बैठती तो कभी उनकी चुटिया बनाती और साड़ी तहाती। अम्मा की जूठी थाली लपक कर उठाती, देर तक उनके पांव छूती। ऐसे में अम्मा मुँह तक आए अब शब्दों को चबा डालती। मेहरी नाउन धोबिन मालिन को अम्मा जब तब तक थी। उनके एक इशारे पर दौड़ पड़ने वाली कोपल को अम्मा एक प्रश्न की भांति आए दिन उन रोज के आगंतुकों के समक्ष उछालती। फिर संतोषजनक उत्तर के रूप में कोपल के प्रति प्रशंसित भाव पाकर निश्चिंत हो चारपाई पर जा पसरती तो कोपल दौड़कर उनके लिए कथरी ले आती। उत्सव के लिए कोपल का कस्बाई व्यवहार एक रहस्य था। वो उसके उस एटीट्यूड को ढूंढता जिस पर फना हो उसे ब्याह लाया था। फ़िलहाल घर पर छाई शांति, अम्मा की खामोशी और अपने ससुर के आने की पास आती तिथि को देख उसे परिस्थितियों से समझौता करने में ही भलाई दिखी। एक दिन अम्मा आँगन में बैठी चहकी, अरे बड़की आज उमंगा रहा है। अच्छा कब? चार बजे की गाड़ी है। अच्छा। भाभी की हैरत से फैलती सिकुड़ती आँखों को देख कोपल चौकी। वह अच्छी तरह जानती थी उमंग भैया के आने की खबर भाभी के लिए नई नहीं है। पिछले दो दिनों से वह उनके आने का इंतज़ार मन ही मन कर रही थी। बाज़ार से सामान लाने के बहाने दो घंटा ब्यूटी पार्लर में इसलिए तो बिता कर आई थी, पर अभी तो ऐसे अनजान बनकर आश्चर्य व्यक्त कर रही हैं जैसे अम्मा ने कोई दबा राज खोला हो। दूसरे दिन शाम को भैया पहुँचे तो अम्मा उन पर देर तक लाड बरसाती रही। भाभी को देख जरा भी नहीं लगा कि वो भैया से मिलने को उतावली हैं। शायद शादी के पाँच साल हो जाने के बाद मिलन का जोश ठंडा हो गया। ये भ्रम भी उस वक्त टूटा जब शरबत का ग्लास देने पहुँची भाभी को भैया ने चोरी से आँख मारी। उनकी इस हरकत पर छुई मुई हुई भाभी शर्म से मरी जा रही थी, पर प्रत्यक्ष में भैया अम्मा के श्रवण कुमार बने थे।
उफ, कितने नौटंकी बाज हैं दोनों, अम्मा के सामने और वैसे कुछ और। कम से कम मेरा उत्सव जैसा है वैसा ही है। तमाशा देख कोपल मन ही मन भुनभुनाई। रात को खाना खाने के बाद अम्मा किसलय से बोलती दिखी, आज किसलू मेरे साथ सोएगा। नाना दादी, आज तो मैं पापा मम्मी के साथ सोऊंगा। दादी के झांसे में ना फंसते हुए किसलू बोला तो अम्मा ने उसे प्रलोभन दिया, सोच ले किसलू, खिलौने वाली गली से कूदने वाला बंदर और आखी झपकाए वाला कुकुर हम काहे लाए तोहरे खातिर। कुकुर नहीं दादी, कुत्ता, आई मीन डॉगी। हाँ हाँ डागी, किसलू ना ले तो कोई ले। भोला किसलय हैरान था, बंदर और डॉगी के लिए वो कब से जिद कर रहा था। अम्मा तो सुनकर दूसरे कान से निकाल देती थी। बहुत जिद करता तो बहाना बनाती, हम का करी बच, बच्चा हम तो लेवा दे, तुम्हारी मम्मी कहिए कि हम बिगाड़ डाला तुमका, मम्मी राजी हुई जाए तो हम देवा लेबे। मम्मी ने तो साफ मना कर दिया था, कहती थी कि ढेर खिलौने हैं मेरठ में, एक दिन खेलकर दूसरे दिन देखेगा भी नहीं। पर आज तो अम्मा दिलाने को तैयार है और मम्मी ने टोका भी नहीं। पापा तो अभी रुकेंगे, एक बार खिलौने आ जाएं फिर उनके पास भी सो जाएगा। सारा हिसाब उसके नन्हे मन ने जोड़ लिया। फिर भी खिलौने दिलाने की नीयत कितनी पक्की है ये जांचने के लिए उसने तीर छोड़ा। आपके पास पैसे हैं, दिखाओ। उसकी बात पर अम्मा ने गद्दा पलट दिया। रेजगारी और चंद नोटों को देख किसलय का मन डोल आया। पापा आज हम दादी के पास सो जाएं? उसके प्रश्न पर प्रसन्नता से पापा ने मम्मी की ओर देखा। शायद उनकी रजामंदी ले रहे थे और बड़ी खुशी से मम्मी ने दादी के पास सोने की परमिशन दे दी। धच्च से किसलय अम्मा की चारपाई पर बैठा तो वो घुड़की, ए किसलू, खबरदार जो टांगे पेट में घुसेड़ी, आज तो हमार कमर पिरा जाई। अम्मा के बदले सुर ने एक बार फिर उसे आगाह किया तो वह एक पल को सहम गया और दूसरे ही पल अम्मा उसे चिपटाती हुई बोली, कल बाबा मंदिर जाएंगे तो साथ कौन जाएगा? किसलू जाएगा। उत्तेजना में किसलय ने पल भर पहले पनपे संशय को झटक दिया। अम्मा से चिपटते हुए आवेश में खुद के नाम को भी बिगाड़ बैठा। किसलू नाम से पुकारे जाने पर नाराज होने वाले किसलय को इस वक्त अपना बंदर और डॉगी दिखाई दे रहा था। वह अपने बाल मन को समझा रहा था कि दादी ही तो हैं, किसलू बोल दिया तो क्या हुआ, बंदर और डॉगी भी तो यहीं लाएंगी। किसलू नाम अम्मा के मुंह से स्वतः ही निकल जाता था, वरना एक किसलय ही था जिससे बातचीत करती अम्मा सजग रहती थी। कभी वो उनकी नकल करता तो वो टोक देती, ए बच्चा, ये देहातन वाली भाषा ना बोलो। अंकिता और उमंग अपना कमरा बंद कर चुके थे। भीतर से उनकी हंसी की धीमी धीमी आवाज आ रही थी। देर तक वो दोनों जगे ऐसा प्रतीत हुआ।
पर अम्मा बाबूजी ने एक बार भी बत्ती बुझाने या फिर पानी के लिए आवाज़ नहीं लगाई। अम्मा का ये रूप कोपल के लिए अप्रत्याशित था। उत्सव को जोरू का गुलाम तमगे से नवाजने वाली अम्मा का दोहरा आचरण छलावे सा प्रतीत हुआ कोपल को। सोच विचार में डूबी कोपल देर रात सोई तो सुबह भाभी की आवाज़ से जगी। वो दरवाज़ा धीमे धीमे खटखटा रही थी। कोपल हड़बड़ा कर उठी। आठ बजे देख उसे उत्सव पर गुस्सा आया कि उसने उसे आज उठाया क्यों नहीं, वरना इधर कुछ दिनों से अम्मा की कर्कश आवाज़ आने से पहले ही वह तैयार होकर चाय चढ़ा देती है। बाबूजी को अखबार के साथ चाय और अम्मा को चरण स्पर्श कर चाय पकड़ाती। कोपल को अम्मा गहरी नज़र से घूरती जरूर है, पर कह कुछ नहीं पाती। सॉरी भाभी, आज सो गई। हड़बड़ाई सी वह बोली तो भाभी जल्दबाजी में बोली, सॉरी वॉरी छोड़, इलाहाबाद वाली बुआ आई हैं। अम्मा ने कह दिया है कि तू नहा रही है, जल्दी से तैयार होकर आ और हाँ ध्यान रखना। भाभी उसे कुछ बताती रही और वो सहमी से सुनती समझती रही। जल्दी ही तैयार होकर माथे तक घूंघट सरकाए वह आई तो उसे देख अम्मा ने राहत की लंबी सांस ली। भाभी अपने चिरपरिचित अंदाज में कह रही थी, वाह री बुआ, बड़ी जल्दी आई बहुरिया देखने। अरे अब कौनो बुलाई तभी तो आएंबे, हम तो सुना उत्सव बिना बताए। हाथ नचाती बुआ के शब्द अधूरे रह गए। नई बहू को आशीष देने के लिए हाथ ऊपर उठ गए थे। नरमी से पांव को दबाती कोपल हाथ माथे से लगा रही थी। तुमका पांव चापेस को सिखायो बहुरिया, सहरन माँ को जानत है यो सलीका। देखो बुआ, नई बहू चाहे शहर की हो या लंदन की, अब तो अम्मा की है। हम सब अम्मा की ही परछाई हैं, क्यों अम्मा? हंसती मुस्कुराती भाभी पूरा मोर्चा मुस्तैदी से संभाले थी। अम्मा अकंठ फूली साफ नजर आ रही थी। उसी वक्त उत्सव भी आ गया। अम्मा बुआ और भाभी के साथ कोपल की मौजूदगी में अम्मा को प्रसन्न मुद्रा में देख चकित हुआ। बुआ के पैर छू वह कुछ देर वहीं बैठा उन दुर्लभ क्षणों को आह्लादित मन से जीता रहा। बुआ नाराज थी तो उनको सफाई दी जा रही थी। निमंत्रण पत्र तो मैंने ही डाला था, पर कमबख्त डाक विभाग। भैया बोले तो भाभी भी पीछे नहीं रही। डाक विभाग के साथ मोबाइल के टावर को भी बुरा भला कहती भाभी बोली, बुआ देखो जरा अपना मोबाइल कितनी कॉल की गई। आजकल के फोन भी मुँह बेकार है, जरा बताओ मोबाइल है तो टावर नहीं। भाभी के साथ उत्सव भी शामिल था। अलबत्ता अम्मा बाबूजी मौन धारण किए अवांछित प्रसंगों को टालने के उद्देश्य से बैठे थे। जल्दी ही अम्मा ने खाने की व्यवस्था देखने का आदेश दोनों बहुओं को दिया। देर तक अम्मा बुआ से इधर उधर की बातों को सुनती सुनाती गपियाती रहीं। बुआ भी लगातार रेडियो की तरह बजकर जहां जहां रुककर आई थीं उसका सिलसिलेवार ब्यौरा देकर शाम की चाय नाश्ते के बाद चली गईं। उनके जाने के बाद सब चैन की सांस ले रहे थे।
दिन के आठ पहर अब कुछ बदले हुए थे। चकित उत्सव अपनी नई नवेली को छेड़ता। मुझे डर है अम्मा तुम्हें पूरी तरह से शाहजहाँपुर वाली न बना दे। उसकी बात पर कोपल प्यार से धुड़की देती। अम्मा अब कोपल के समीप आने लगी थी। वह ना चिल्लाती ना ही चुप्पी साधती, बल्कि अपनी भाषा में खड़ी बोली के शब्द मिलाकर अपनी बात उसके लिए ग्राह्य बना देती। कभी तेज स्वर में बोल भी देती तो कोपल को डर नहीं लगता। अम्मा के लहजे में ताना नहीं, अब समझाइश ने जगह ले ली थी। अम्मा खुश थी क्योंकि कोपल के पापा फोन पर कह रहे थे, बिन माँ की बेटी को कुछ सिखा नहीं पाया, अब आपकी छत्र छाया में है तो मुझे क्या चिंता। बस विनती है कि बेटी की नासमझी को मन से मत लगाइएगा, माफ कर दीजिएगा। इधर अभी आना थोड़ा मुश्किल है। अम्मा चाहकर भी गुस्सा दिखा नहीं पाई। भीतर भरा क्रोध जाने कब बह गया था। ससुर के ना आने से उत्सव खुश था, पर कोपल उदास थी। पापा आते तो उसकी सारी मेहनत सफल हो जाती। अम्मा बदल गई थी। पापा तो आ नहीं रहे हैं, हम वापस चलें क्या? उत्सव के कहने पर कोपल कह रही थी, सोच रही हूँ कुछ दिन रहकर गृह गृहस्थी के काम सीख लूँ, कुछ दिन भाभी भी रुकेंगी। तुम भी किस पचड़े में पड़ अपनी जान फंसा रही हो? उत्सव की बात पर कोपल बिगड़ गई। अम्मा बाबूजी के साथ रहना पचड़े में पड़ना नहीं है, आप जरा सोच समझ कर बोला करो। अम्मा कहीं सुन न ले। कोपल की आंखें चिंतायुक्त थीं, पर अम्मा चिंता मुक्त थीं। सुबह सुबह मेहरी खबर लाई, अम्मा बगल वाली काकी की बहुरिया अपने तिरिया चरित्र दिखाए रही है। रेखा की अम्मा बता रही राहे कि काकी के घर में कलह मची है, बहुरिया बनी है सास और सास बहुरिया बनी थर थर कपती है। अम्मा का कहीं, काकी की जगह साई सबे जगह है। अम्मा झट अपने पिचके गाल पर हाथ धरे बोली, अरे राम कहो, हमरी बड़की तो का पूछे के और छुटकियो बुरी नाय है। कह के कहे एक पड़ी बाबा, दोनों ईश्वर का परताव आही। अम्मा के मुंह से झरे शब्द कोपल के कानों में शहद घोल गए। मन में आह्लाद का श्रोता फूटा जान पड़ा तो बोल पड़ी, हे ईश्वर, बहुत बहुत कृपा की जो मुझे ये दिन दिखाया। अब तो पापा कभी भी आए डर नहीं। ऐसा लगा मानो इस घर के ऊपर से डर के बादल गरज बरस कर चले गए हों। अब तो सामने निश्चिंतता से निकला था विश्वास का इंद्रधनुष। इस घर में रहने वालों ने एक दूसरे से परिचय प्राप्त कर लिया था, एक दूसरे की भावनाओं को पढ़ना समझना सीख लिया था। अब कोई किसी के लिए अजनबी नहीं था। जहां कोपल के मन में अम्मा के प्रति डर बाकी नहीं रहा, वहीं अम्मा के चेहरे पर गुस्से और तानों के पीछे छिपा डर अपनी राह पकड़ निकल भागा था। रह गया था तो सुकून और अपनापन। अभी आप सुन रहे थे मीनू त्रिपाठी जी की लिखी कहानी डर।